Hello dear students, welcome to our channel Educational Goal. और आज के इस वीडियो में class 10th general english का पेपर हम सॉल्व करने जा रहे हैं और मेरी कोशिश रहेगी कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी दूसरे वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको वीडियो के अंत तक बने रहना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक पैसेज है और पैसेज सरदार पटेल के ऊपर है कि सरदार पटेल को लोग आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जानते थे, लेकिन जो लोग उनको पर्सनली, अ, सरदार पटेल को जानते थे वो ये मानते थे कि सरदार पटेल का भी, अ, अ, बहुत ही नरम दिल है और वो कोई सख्त किस्म के आदमी नहीं है। तो ये पैसेज पूरा सरदार पटेल के बारे में है और ये उसके कुछ, अ, पाँच क्वेश्चन है कुल मिलाकर के। इनके आंसर मैं आपको लिखित में दे रहा हूँ। जैसे कि लोग सरदार पटेल, पटेल को किस नाम से बुलाते थे, उनकी क्या खासियत थी, है ना, वो किन लोगों के लिए दयालु थे, ठीक है। और ये छांटना है आपको, एक, अ, चूज द करेक्ट भी छांटना है। तो सीधे मैं आपको इनके आंसर बता देता हूँ, आप लिख लीजिएगा। तो ये आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये पहला वाला उत्तर, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ठीक है। और, अ, एक और इसमें है, शायद वो खालिस्तान है, तो मैं देखता हूँ उसको ज़रा। हाँ, तो ये पांचवा प्रश्न है। तो पांचवा प्रश्न लक का आपको, अ, मीनिंग छांटना है, इसी ये जो पैसेज है इसी में छांटना है, तो वो है फॉर्चून। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये फॉर्चून इसका उत्तर रहेगा लक का, ठीक है। तो बाकी तो सभी मैंने इस उत्तर में बता दिए, एक बार और आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए, ये चार उत्तर है, पांचवा मैंने आपको पैसेज में से दिखा दिया है। आगे देखते हैं अगला पैसेज हम। देखिए अगला पैसेज एक पोयम की कुछ लाइनें दे रखी हैं और क्वेश्चन आंसर पूछे हैं, ठीक है। तो इनके आंसर भी मैं आपको लिखित में दे रहा हूँ, सिर्फ आपको सीधे लिखना है। पोयम यही है कि, अ, रविवार के दिन, अ, जो, अ, पश्चिम में दिन उतरता है और तारे आ जाते हैं, यानी कि पूरा नेचुरल ये पोयम है। रात में जो है चंद्रमा फूलों के समान, अ, चमकता है और स्माइल करता है खेतों की तरफ, ठीक है। तो इसके उत्तर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये देखिए सारे लाइन से उत्तर मैंने दे रखे हैं। ये पहले वाला, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा। डिसेंड का अपोजिट पूछा था तो एसेंड होता है, ठीक है। डिसेंड मतलब उतरना, एसेंड मतलब चढ़ना। तो ये सारे आंसर मैंने आपको दे दिए। अब तीसरा पैसेज हम देखते हैं। तीसरा जो पैसेज है, अशोक के सार स्तंभ से जो चिन्ह लिए गए वो आप देख सकते हैं। वो जो तीन या चार जो शेर जिसमें होते हैं वो उसकी बात यह चल रही है। और उसके ये क्वेश्चन है एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। ये सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको एक साथ दे रहा हूँ। बहुत सारे तो यहीं मिल जाए, जैसे इसमें चौबीस चक्र होते हैं आरे में, ठीक है। ग्रेट की नाउन फॉर्म ग्रेटनेस होती है, लेकिन फिर भी मैं आपको सभी के उत्तर लिखित में दे रहा हूँ। तो ये देखिए सारे, अ, ये पहला वाला, ये दूसरा वाला, ये तीसरा, ये चौथा और ये पांचवा, ये पांचों आंसर मैंने आपको अगले तीसरे पैसेज के भी दे दिए हैं। अब आगे बढ़ते हैं हम। देखिए अब चौथा प्रश्न है, बुक बैंक की एप्लीकेशन है, ये तो आप लिख ही सकते हैं, ठीक है।
अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाना और जहाँ लेटर्स लिखा है उसको क्लिक करना, उसमें बहुत सारे लेटर है, उसमें एप्लीकेशन भी है बुक बैंक की, आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम। अब देखिए पांचवा प्रश्न फिर एक पैसेज है, पैसेज आपको साफ ना दिख रहा हो तो कोई दिक्कत नहीं, नोट मेकिंग इसकी बनानी है। नोट मेकिंग मैं आपको सीधी बनी हुई दे रहा हूँ। ये पैसेज किसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि भारत हमेशा से एक सहिष्णु देश रहा है और भारत के संविधान में भी भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र बताया गया है, ठीक है। और इस पैसेज में यही कहा गया है कि हमें भारत के मूल्यों की रक्षा करनी चाहिए और हर किसी के प्रति सम्मान रखना चाहिए। ऐसा पूरा पैसेज की नोट मेकिंग आपको बनानी है, तो मैं नोट मेकिंग आपको बनी बुनी बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये देखिए, ये आपके लिए मैं नोट मेकिंग बनाया है, टाइटल रख दिया है टॉलरेंस इंडियाज ओल्डेस्ट फीचर, कि भारत का जो सबसे प्रा-, प्राचीन जो गुण है वो क्या है, सहिष्णुता। और ये मैंने छः पॉइंट इसके बना दिए नोट मेकिंग के लिए, ठीक है। समरी मैंने नहीं बनाई है, समरी इसलिए नहीं बनाई है क्योंकि समरी बनाना बहुत आसान है, कुछ नहीं आपको उस पैसेज में से, अ, इतना लिखना है कि आपकी पाँच छः लाइन आपकी काफ़ी की फुल हो जाए, ठीक है, बस इतना आपको करना है। अब आगे मैं बढ़ता हूँ। अब उसके आगे का प्रश्न है तो ऐसे है तो या तो आप वंडर ऑफ साइंस का लिखोगे या कोविड नाइन्टीन का लिखोगे, दोनों हमारे चैनल पर मौजूद है। अगर किसी को चाहिए तो कमेंट कर देना, हम भेज देंगे। और अगर, अगर आप खुद से ढूंढ सके तो प्लेलिस्ट पर जाना, ऐसे की जो प्लेलिस्ट है वहाँ खोल लेना, आपको सारे निबंध वहाँ पर मिल जाएंगे। अब हम ग्रामर को समझते हैं अच्छे से, ठीक है। देखिए सबसे पहले रिक्त स्थान है, मैं सीधे आंसर बता रहा हूँ कि पहले वाले में it was dark so I took आएगा इसमें, ठीक है। इसमें आएगा बार्किंग, इसमें आएगा to return, strike the iron while, इसमें वाइल आएगा, वर्क हार्ड आर, इसमें आर आ जाएगा, ठीक है, or you will fail, my brother is very strong, he can आएगा इसमें, ठीक है। अब आगे अगले देखते हैं हम, ये अगले वाले, ये भी रिक्त स्थान है, ठीक है। मोहन वाज वेरी टायर्ड, ठीक है, सो ही, इसमें आ जाएगा वेंट आ जाएगा, ठीक है। The sun rises आएगा इसमें, रवि इज प्लेइंग फुटबॉल आएगा, my brother is an N S D O, ठीक है। Mister Das is a rich person but not happy, we must obey the rules of the road, he has been sleeping since evening, ठीक है। सारे आंसर बिल्कुल सही बताया मैंने, ठीक है, आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब है डू एज डायरेक्टेड, पहले वाले को नेगेटिव बनाना है, दूसरे वाले को सो डेट से जोड़ना है, तीसरे वाले को पास्ट परफेक्ट में बदलना है, चौथे वाले को करेक्ट करना है सेंटेंस को, पांचवें वाले में वेयर से क्वेश्चन बनाना है, छठे वाले में अनलेस लगाना है इफ के स्थान पर, और सातवें वाले को विकास से जोड़ना है। सारे आंसर मैं एक साथ आपको बता रहा हूँ।
तो ये देखिए सारे आंसर लिखे हुए हैं, ये नेगेटिव वाला है, सो फास्ट जोड़ने वाला, ये पास्ट परफेक्ट का, इसको करेक्ट करना था, इसको वेयर से प्रश्न बनाना था, इसको अनलेस से जोड़ना है और इसको विकास से जोड़ना है, ठीक है। ये सारे हैबिट में है मुझे, इसलिए मैंने बहुत जल्दी आपको बता दिए, ठीक है। आप आसानी से इनको लिख सकते हैं, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। अब आगे ट्रांसलेशन है, वह क्रिकेट खेल रहा है, मैं अंग्रेजी बोल सकता हूँ, क्या आप तैर सकते हैं, मेरे कक्षा में पचास विद्यार्थी है, राम और श्याम मित्र है। मैंने पाँच के बनाए क्योंकि पाँच ही करने थे और पाँच ही बिल्कुल सही है, मैं दिखा देता हूँ। तो ये देखिए नौवे के सारे आंसर, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। He is playing cricket, I can speak English, can you swim, को क्वेश्चन मार्क जरूर लगाना है। There are fifty student students in my class, Ram and Shyam are friends, ठीक है। ये सारे आपके आंसर हो गए। अब आगे बढ़ता हूँ मैं अगले प्रश्न की ओर। अब अगला सेक्शन है सेक्शन डी, सरदार किसान सिंह का भगत सिंह वाला लेसन जो है, पहले वाले का उत्तर हो जाएगा डोंट मूव फ्रॉम हियर. अगला है कौन से लेसन से लिया गया है, तो सैल्यूटेशन टू द नेशन से लिया गया है। सरदार भगत सिंह कौन थे, किसान सिंह के पुत्र थे, तो पहला वाला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अब अगला पैसेज देखिए आप, ठीक है। अगला पैसेज जो है वो लेसन सिक्सटीन आपका है, शायद यहाँ सिक्सटीन है ये। तो इसमें आपके सीधा आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, the writer of the lesson is Sudha Murty, ठीक है। मैं सुधा मूर्ति पर जा रहा हूँ, एक बार चेक कर लेना, सुधा मूर्ति की मीनाक्षी जी ने, ये पंद्रहवा लेसन है आपका, ठीक है। आप इसको देख लेना, मेरे साथ सुधा मूर्ति आएगा। The meaning of the word alms is, यानी कि दान को क्या बोलते हैं, चैरिटेबल डोनेशन, ठीक है। अगला है the only help to needy people was in the form of, किस प्रकार से मदद करते थे वो, चावल के रूप में, ठीक है। फिर अगला है what did people do after receiving help, तो ये उत्तर ये यहाँ से तो इसका यहाँ तक आ जाएगा। ऐसे ही प्रश्न इस भगत सिंह वाले में भी एक है कि why did these valiant young man sacrifice their lives, तो आप आगे लिख देना फॉर their motherland, क्या लिख दोगे, फॉर their motherland. वाई से मत लिखना, दिस से लिखना उत्तर, ठीक है। अब आगे बढ़ता हूँ मैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा क्या, प्रश्न उत्तर है, तो ये तो आप खुद ही कर लोगे, आपको कुछ तो लिखाए होंगे क्लास में, ठीक है। अब नीचे जो है वो एक पोएम का एक्सट्रैक्ट है, सीधे आंसर बता रहा हूँ विंड पोएम का। तो नेम ऑफ द पोएम क्या है, विंड है, ठीक है। क्या लिखोगे इसमें आप, विंड। बिस्ट का मतलब क्या होता है, बिस्ट का मतलब जानवर होता है, ठीक है। Which are rhyming words, rhyming words है ट्री और मी, ठीक है। ये उत्तर हो गए आपके। और अब आगे जो है ये आपसे एंगर पोएम को का एक्सप्लेनेशन पूछा है, तो ये तो आपके अबाउट द पोएम में ही है। अगर आप इस पार्ट को खोलोगे तो उसके पीछे अबाउट द पोएम दे रखा है, वहीं से इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। या लाइट द लैम्प ऑफ भी अबाउट में से आप लिख सकते हैं। फिर छोटे छोटे प्रश्न जो है ये who is noble brave and wise, ये सारे एंगर पोएम के ही हैं, ठीक है। Where do the windows open, कौन सी दिशा में विंडो खुलती है, ये सारे आंसर बहुत सरल है, इसलिए मैं इनको आ, इनका उत्तर नहीं दे रहा हूँ क्योंकि आपने कुछ तो पढ़ाई की होगी, आप आसानी से इनको कर सकते हैं। उसके बाद ये जो प्रश्न है ये आपकी वर्कबुक में है, सब वर्कबुक में मिलेंगे, ठीक है। ये मलेरिया वाले लेसन का है, ठीक है। पन्ना धाई जो थर्ड लेसन है, ठीक है। What was the question of American women, ये भी थर्ड, थर्ड का ही है। प्रॉब्लम की, सोल्जर की प्रॉब्लम क्या थी, ये पांचवा लेसन है वर्कबुक का, ठीक है। काउ यूजफुल, ये पोएम से प्रश्न है वर्कबुक से ही। ये Educational Goal जो आपका लेसन है, लेसन सिक्स या सेवन, उससे प्रश्न है। तो ये सारे प्रश्न आप कर लोगे। तो मैंने पूरी कोशिश करी है कि आपको एक ही वीडियो में सब कुछ मिल जाए। Thanks for watching this video.